सभी को नमस्कार। आज की क्लास के अंदर हम बात करेंगे क्या सिर्फ Reading करने से जो Mains का english सेक्शन है वो क्वालिफाई हो सकता है या नहीं हो सकता। अगर हो सकता है तो क्या-क्या चीज़ें रीड कर कर, अगर नहीं हो सकता तो क्यों नहीं हो सकता। इस सवाल का जो जवाब है उसे थोड़ा लॉजिकल वे में अप्रोच करने की कोशिश करेंगे। सभी को नमस्कार, मेरा नाम Tarun Grover है और मैं पिछले पाँच साल से बैंक एग्जामिनेशन के लिए कॉम्पिटिटिव english टीच कर रहा हूँ। बात करूँ आज के सवाल की, क्या सिर्फ Reading से Mains हो सकता है या नहीं हो सकता? अगर मैं बातों को बिल्कुल घुमाऊँ ना और सिर्फ एक ही शब्द में आपको जवाब दूं तो भाई नहीं हो सकता। अब आपके माइंड में आ रहा होगा सर ये तो ब्लाइंडली एक्सेप्ट करने वाली बात होगी कि नहीं हो सकता, आप ज़रा बताइए कि क्यों नहीं हो सकता। तो चलिए इसे थोड़ा लॉजिकली अप्रोच करने की कोशिश करते हैं। जैसे बात करूँ अगर मैं स्टूडेंट्स की, आप लोग भी जानते हैं एक क्लास के अंदर अगर सौ बच्चे हैं तो सौ बच्चे इक्वल लेवल पे नहीं हो सकते। कुछ बच्चे ऐसे भी होंगे जिनका english बिल्कुल ज़ीरो होगा, कुछ बच्चे ऐसे भी होंगे जिनका english ठीक ठीक होगा, और कुछ ऐसे भी होंगे जिनका english बहुत अच्छा होगा। तो ऐसे ही लेवल के हिसाब से मैंने स्टूडेंट्स को चार कैटेगरी में डिवाइड किया है। सबसे पहले ये ज़ीरो, फिर है एवरेज, उसके बाद है अंग्रेज और फिर है द बिगेस्ट गैम्बलर। अभी जो आपको नाम थोड़े से फनी लग रहे होंगे, ये कोई डेरोगेटरी टर्म्स नहीं है, ये बस मैंने अपने कन्वीनियंस के लिए नाम दिए हुए हैं। एक एक करके सबके बारे में बात करते हैं और वो इस सवाल के ऊपर आते हैं क्या सिर्फ Reading से ये कर सकते हैं या नहीं कर सकते, और नहीं कर सकते तो क्यों नहीं कर सकते। आज ये लॉजिकली अप्रोच करने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं जीरो लेवल के बच्चे की। आप लोग जानते हैं कौन होता है ये? एक ऐसा बच्चा जिसकी हिंदी मीडियम बैकग्राउंड से स्टडी होती है, बचपन से पढ़ा होता है वो, बेसिक्स उसका बिल्कुल जीरो होता है, सेंटेंस फॉर्मेशन उसका बिल्कुल जीरो होता है, बेसिक ग्रामर भी उसको नहीं आती है, टेंसेज, सिंटेक्स, प्रेपोजिशन, ये सारी चीज़ें उसको नहीं आती होती है, ना ही उसकी vocabulary अच्छी होती है। तो अगर इस टाइप का बच्चा पूछे क्या सिर्फ Reading से Mains हो सकता है या नहीं हो सकता, तो भाई इसका तो प्री भी नहीं हो सकता, Mains तो बहुत दूर की बात है, क्योंकि इसको सेंटेंस फॉर्मेशन भी नहीं आती है, तो ये Mains कैसे क्वालिफाई कर लेगा। तो ध्यान रखिएगा इस टाइप के बच्चे के लिए क्या सजेशन है। इस टाइप के बच्चे के लिए सजेशन है कि आप शॉर्ट ट्रिक्स के पीछे ना भागें, क्योंकि क्या होता है ना, उसकी उसकी जो लैंग्वेज है वो बिल्कुल जीरो है, उसको लगता है भी टाइम लगेगा इसे इंप्रूव करने में, और वो जानता है कि लैंग्वेज इंप्रूव करने में टाइम लगता है, तो वो क्या करता है, जुगाड़ ढूंढने की कोशिश करता है, शॉर्ट ट्रिक्स ढूंढने की कोशिश करता है, कुछ ऐसे ट्रिक्स मिल जाए जिसको करके मैं बस फटाफट निकाल दूं पेपर। ऐसा नहीं हो सकता, आपको कॉन्सेप्ट सीखने ही पड़ेंगे। ये क्वांट्स और रीजनिंग नहीं है, लैंग्वेज है, डेवलप करने में टाइम लगता है, और एक एवरेज बच्चे से ज़्यादा टाइम लगेगा आपको डेवलप करने में। एक नॉर्मल बच्चा होता है जिसकी english ठीक ठीक होती है, मैं मान सकता हूँ कि वो थोड़े कम टाइम में कर ले, लेकिन जो बिल्कुल जीरो है उसे टाइम देना पड़ेगा। छः से आठ महीने का खेल नहीं है, आपको एक से डेढ़ साल लग सकता है। इस बात को आप एक्सेप्ट कर लीजिए, आज नहीं तो कल आपको एक्सेप्ट करना ही पड़ेगा। बात करें आगे, आप डेफिनेटली इंप्रूव कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आपकी अभी जीरो है तो आपको नौकरी पाने का कोई हक नहीं है।
हर बच्चे को नौकरी पाने का हक है, कोई भी स्टूडेंट क्यों ना हो। अगर आपके अंदर डेडिकेशन है लैंग्वेज सीखने की, पेशेंस है सबसे ज़रूरी चीज़, और at the same time right guidance है, तब आप डेफिनेटली इंप्रूव कर सकते हैं। क्योंकि गाइडेंस आपके पास नहीं है ना तो इंप्रूव करना मुश्किल हो जाएगा। क्यों? क्योंकि हम 20 साल से लैंग्वेज पढ़ रहे हैं, 20 साल से नहीं आई तो 6 महीने में क्या आ जाएगी या साल में क्या आ जाएगी। तो यहाँ पे आपको गाइडेंस की जरूरत है। आपको ये भी पता होना चाहिए कि किन चीज़ों को पढ़ना है, किन को नहीं करना, क्योंकि आपने सारी चीज़ें नहीं पढ़नी है, आपने पीएचडी नहीं करनी है। मेरी बातें समझ में आ रही है? तो आपने इन सारी चीज़ों पे फोकस करना है। जो बच्चा बिल्कुल जीरो है, रेलेवेंट ग्रामर, vocabulary पे भी, Reading पे भी, प्रैक्टिस पे भी, मॉक्स पे भी। क्लियर है? सिर्फ Reading पे नहीं करना है। बात करते हैं एवरेज बच्चे की। ये कौन सा बच्चा होता है? एक एवरेज स्टूडेंट ऐसा स्टूडेंट होता है जिसकी English ठीक ठीक होती है। मैंने ये नहीं कहा कि बढ़िया होती है, मैंने कहा कि ठीक ठीक होती है। अब इसकी English ठीक ठीक होने के पीछे दो रीजन होते हैं। सबसे पहला रीजन ये है कि ये पढ़ा तो English मीडियम स्कूल से होता है, लेकिन इसके जो मास्टर होते हैं ना वो हिंदी मीडियम के थे। मतलब इन्होंने अंग्रेजी कुछ ऐसे पढ़ ली है कि जिस सेंटेंस के एंड में ताते ती लगा होता है वो वाली। हालांकि वो बचपन तक ठीक भी है, क्योंकि बचपन में हम छोटे थे, उस टाइम पे हमें चीज़ें उसी तरीके से समझ में आती थी, लेकिन अब हम बड़े हो गए, हम कंपटीशन के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, तो यहाँ चीज़ें थोड़ी डिफरेंट है। यहाँ आपको थोड़ा लॉजिकली अप्रोच करना पड़ता है। तो एक तो इसकी English ठीक ठीक इसलिए होती है क्योंकि इसने हिंदी में पढ़ा होता है इस टाइप के बच्चे ने। एक इसकी English ठीक ठीक इसलिए भी होती है कि इनका स्कूल तो English मीडियम होता है, लेकिन इन्होंने English पे ध्यान ही नहीं दिया होता, ये बाकी सब्जेक्ट्स पे ध्यान देते हैं, तो इस वजह से ये एवरेज स्टूडेंट रह जाते हैं। तो अगर एवरेज बच्चा मुझसे पूछे क्या सर Reading के बेसिस पे हम अपना Mains क्वालिफाई कर सकते हैं या नहीं कर सकते, तो इसको भी यही जवाब है भाई, आप नहीं कर सकते, आपको भी मेहनत करनी पड़ेगी। हाँ, जीरो से थोड़ी सी कम करनी पड़ेगी, लेकिन करनी पड़ेगी। और इस टाइप के बच्चे ने कॉन्सेप्ट जनरली गलत पढ़े होते हैं बचपन में, और ये टाइप के बच्चे जब उस English को अब यहाँ वाले कॉन्सेप्ट से जब मिक्स कर लेते हैं ना, तो इनको ज़्यादा कन्फ्यूजन होती है, इनके नेगेटिव मार्किंग होने के ज़्यादा चांसेस रहते हैं। तो इनको कॉन्सेप्ट्स को ध्यान से पढ़ने की ज़रूरत है इस टाइप के बच्चे को। तो Reading के अलावा आपने वो सारी चीज़ें पढ़नी है जो एक बेसिक टाइप के बच्चे ने पढ़नी है। बात करें अंग्रेज की, ये मेरी फेवरेट कैटेगरी है। अब मैं आपको वही बोल रहा हूँ, ये कोई ऑफेंसिव टर्म नहीं है, कभी आप सोचो कि मैं सामने वाले को ऑफेंड कर रहा हूँ या उसके मजे ले रहा हूँ, नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। अब ये जो इनफैक्ट मैं भी पहले इसी कैटेगरी में था, अंग्रेज वाली कैटेगरी में। आज ये जानने की कोशिश करते हैं ये अंग्रेज होते कौन कौन से हैं। इनकी भी दो कैटेगरी है। सबसे पहली जो कैटेगरी है वो है रियल अंग्रेज, और उसके बाद है भाई सो कॉल्ड अंग्रेज। पहले बात करते हैं रियल अंग्रेज के बारे में, रियल अंग्रेज कौन होते हैं और क्या ये Reading से कर सकते हैं, नहीं कर सकते। तो आप लोग जानते हैं जिनका English मीडियम बैकग्राउंड होता है, स्कूल और उनका जो कॉलेज होता है English मीडियम होता है, या फिर बेसिक ग्रामर उनके साथ साथ अच्छी होती है, vocabulary भी अच्छी होती है, इंट्यूशन मतलब गट फीलिंग भी उनका अच्छा होता है, ये नॉवेल्स वगैरह रीड करते हैं या फिर दूसरी सेल्फ हेल्प बुक्स पढ़ते हैं। तो इस टाइप के बच्चे को मैं रियल अंग्रेज वाली कैटेगरी में रखता हूँ। तो अगर इस टाइप का बच्चा पूछे क्या सर Reading से इंप्रूव कर सकते हैं, नहीं कर सकते, तो भाई नहीं कर सकते। क्यों भाई? क्योंकि यहाँ पे जो Reading आती है वो आपकी नॉवेल्स वाली Reading नहीं आती है, कहानियाँ नहीं आती है। जो बैंक एग्जामिनेशन में आती है English, वो economics, finance, banking, newspaper editorial, article, ये सारी चीज़ें आती हैं। दूसरी बात, जो ग्रामर इस टाइप के बच्चे ने पढ़ी होती है बचपन में, वो थ्योरी बेस्ड होती है, और यहाँ पे जो आती है ये एप्लीकेशन बेस्ड होती है। तो वो वाली ग्रामर में और इस वाली ग्रामर में थोड़ा बहुत डिफरेंस होता है। ये नहीं कि ग्रामर चेंज ही हो जाती है, वहाँ हम चीज़ों के नाम पढ़ते हैं, डेफिनेशंस पढ़ते हैं, यहाँ हम इनके एप्लीकेशंस पढ़ते हैं कि इनको इंप्लीमेंट कैसे किया जाता है। तो आपको Reading के साथ साथ, मतलब रेलिवेंट Reading के साथ साथ ग्रामर पे भी थोड़ा थोड़ा फोकस करना पड़ेगा। दूसरी बात, ज़्यादा ओवर कॉन्फिडेंट आप लोग ना हो, क्योंकि ये बहुत बड़ा समुंदर है, अच्छे अच्छे डूब जाते हैं। आपके जैसे बहुत सारे स्टूडेंट्स पहले आए इसी आड़ में कि हमारी english तो बहुत अच्छी है, हम तो कर लेंगे। मैंने कहा ना, मैं भी पहले इसी कैटेगरी में था, मुझे भी यही लगता था कि अरे यार मैंने तो लिटरेचर किया हुआ, वो भी दिल्ली यूनिवर्सिटी से, तो मैं तो कर ही दूंगा। और जब हमने प्रिपरेशन करना शुरू किया तो पता लगा कि यहाँ पे चीज़ें थोड़ी डिफरेंट हैं, ये वो चीज़ें नहीं है जो हम सोचते हैं। दूसरी बात, आप सिर्फ इंट्यूशन पे रिलाई नहीं कर सकते। इंट्यूशन का मतलब ये नहीं कि आपकी english अच्छी है तो आपको अंदर से सेंस आ जाती है कि यहाँ गलती है या वहाँ गलती है, या ये क्वेश्चन वाला सही लग रहा है, ये गलत लग रहा है, ऐसा नहीं, क्योंकि हर बार इंट्यूशन सही नहीं होता, नेगेटिव मार्किंग भी हो जाती है। इंट्यूशन एक अंदर से गट फीलिंग है, वो सर्टेनिटी नहीं है, उसके अंदर अनसर्टेनिटी भी होती है, और नेगेटिव मार्किंग होगी, एक एक नंबर कितना कीमती होता है आप लोग जानते हैं। तो इंट्यूशन पे पूरी तरीके से रिलाई ना करें। बात करें बेसिक ग्रामर की, जैसा कि मैंने आपको कहा कि ये एप्लीकेशन बेस्ड है, आपको पढ़नी पड़ेगी। रेलेवेंट Reading भी मैंने आपको बता दिया कौन कौन सी करनी है, और vocabulary और मॉक्स तो हर टाइप के बच्चे को इंप्रूव करने ही करने। मॉक्स तो एक ऐसी चीज है कि हर टाइप के बच्चे को, चाहे वो जीरो हो, चाहे उसकी ठीक ठीक हो, चाहे उसकी बहुत अच्छी हो। समझ में आई मेरी बात? चलिए अब बात करते हैं इनकी ये सो कॉल्ड अंग्रेज की। अब ये सो कॉल्ड अंग्रेज कौन होते हैं? देखो ये मेरे, ये भी मेरे फेवरेट है। अब देखो, अब मैं इनका मजाक नहीं उड़ा रहा हूँ, मेरी बात बिल्कुल ध्यान से समझ लेना। मैं बता देता हूँ कि सो कॉल्ड अंग्रेज वो होते कौन से हैं, जिनका स्पोकन english बहुत अच्छा होता है, जो ऐसे लोग होते हैं जो ब्रो ब्रो करके बात करते हैं, हे ब्रो मेरा english बहुत अच्छा है bro, how you doing bro, it's been a long time, it's your boy Tarun Grover. समझ रहे हो? अरे मजाक नहीं उड़ा रहा हूँ। कुछ बच्चे बोलते हैं गुरुजी आप भी पूरे मजे लेते हो, गला मेरा थोड़ा बैठा हुआ है, उम्मीद करता हूँ आवाज आ रही होगी लेकिन क्लियर है ना। तो भाई it's your boy Tarun Grover, it's been a long time since meet, what have you been up to bro, वो वाले टाइप के, है ना। तो इस वाली कैटेगरी में जनरली ये चार पांच लोग आते हैं, ब्रो, डूड्स, बेब्स और पापा की एंजल। तो इन टाइप के लोगों को लगता है कि हमें english आती है, हम बोल लेते हैं और हम एग्जामिनेशन में भी कर लेंगे। तो भाई पहले तो ये वहम निकालो, इस इल्यूजन को थोड़ा साइड में रखो और थोड़ा इंग्लैंड से भारत की तरफ कदम रखो। और दूसरी बात ये समझो कि speaking fluent English doesn't mean we know English. कि दो लाइन english की अच्छी बोल लेना, अच्छे से english में कम्युनिकेट कर लेना, इसका मतलब ये नहीं है कि आप बैंक एग्जामिनेशन भी क्वालिफाई कर देंगे। अच्छी english तो अर्जुन कपूर भी बोल लेता है, इसका मतलब ये नहीं है कि वो बैंक एग्जामिनेशन क्वालिफाई कर लेगा। English section. दूसरी बात, स्पोकन english जो होती है वो कॉम्पिटिटिव english से डिफरेंट होती है, तो थोड़ा सा ना चीज़ों को लॉजिकल वे में समझने की कोशिश कीजिए, ज़्यादा ओवर कॉन्फिडेंट आप लोग भी ना होइए। बाकी एक दो साल में इनको भी समझ में आ ही जाता है। स्टार्टिंग में सब हवा में रहते हैं भाई, जिनकी english अच्छी होती है धीरे धीरे उनको समझ में आता है कि यहाँ चीज़ें थोड़ी डिफरेंट है।
जैसा कि मैंने आपको बता दिया, मैं खुद इस चीज का शिकार था। अब बात करते हैं द बिगेस्ट गैम्बलर की। ये सबसे इंटरेस्टिंग लोग होते हैं। एक्चुअल में ये मोटा भाई के चेले हैं। मोटा भाई समझते हो, अमित शाह की मैं बात कर रहा हूँ। वो जो तिकड़म लगाते हैं, जो स्ट्रैटेजी लगाते हैं, वो वाले जो लोग होते हैं ना, ये होते हैं द बिगेस्ट गैम्बलर। ये सबसे स्मार्ट लोग होते हैं। ठीक है, इनकी टेक्निक ठीक है, लेकिन मेरी मेरी नजर में वो गैम्बलिंग है। क्यों है? पहले बात करते हैं कि बिगेस्ट गैम्बलर होते कौन कौन से हैं। ये वो लोग होते हैं जो क्वांट्स और रीजनिंग पर फोकस करते हैं और english को इग्नोर करते हैं। होते हैं ना, आपने बहुत सारे लोग देखे होंगे, english को पढ़ते ही नहीं है, क्वांट्स और रीजनिंग पढ़े जा रहे हैं, उसी में मार्क्स गेन किए जा रहे हैं, स्ट्रॉन्ग को स्ट्रॉन्ग बनाए जा रहे हैं, english को इग्नोर किए जा रहे हैं। तो अगर आप मुझसे पूछो क्या इस टाइप के लोग english के बिना Mains कर सकते हैं, नहीं कर सकते, तो मैं मना करूंगा। क्यों भाई? पहली बात, मेरी नजर में ये प्योर गैम्बलिंग है, क्योंकि 100 में से 5 बच्चे ही सक्सीड होते हैं। देखो, ये स्ट्रैटेजी काम कर जाती है, लेकिन हर किसी के लिए नहीं करती। तभी मैं बोल रहा हूँ ये प्योर गैम्बलिंग है। 100 में से मैंने 5 का रेशियो बताया आपको, 5 बच्चे कर लेते हैं, इसका मतलब ये नहीं कि सब कर लेंगे। और इस टाइप का बच्चा वो होता है जो प्रीलिम्स तो क्वालिफाई कर लेता है, लेकिन Mains और डिस्क्रिप्टिव नहीं कर पाता। क्यों? क्योंकि english आती है। आप SBI PO, IBPS PO बिना english के कैसे कर सकते हैं? आपने वो मीम नहीं देखा कि 3 बंदर होते हैं, 2 बंदर आपस में एक दूसरे को हक कर रहे होते हैं और तीसरा बंदर कोने में बैठा होता है। तो 2 बंदर जो आपस में हक कर रहे होते हैं, एक के साइड से क्वांट्स निकला होता है और एक के साइड से रीजनिंग निकला होता है, वो आपस में हक कर रहे हैं। उधर अकेले बैठा है english वाला, जो बंदर होता है वो english वाला है, तो वो कह रहा है हाँ हाँ मेरे बिना कैसे निकालोगे, मिल लो आपस में जितना भरत मिलाप करना है तुमने। तो कुछ लोग ऐसे होते हैं जो इस पर फोकस करते हैं, लेकिन भाई नहीं कीजिए, प्लीज मत कीजिए, आपका करियर है ये, कोई आप गेम नहीं खेल रहे हैं यहाँ पे कि आप स्ट्रैटेजी लगा रहे हैं, ठीक है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात कि अगर मान लो क्वांट्स और रीजनिंग मुश्किल आ जाती है, अब आप लोगों ने तिकड़म लगाई, पूरी स्ट्रैटेजी लगाई, दिमाग लगाया कि क्वांट्स और रीजनिंग पे फोकस करेंगे, english पे नहीं करेंगे। मान लो मुश्किल आ गई क्वांट्स और रीजनिंग, अब क्या करोगे? अब तिकड़म खराब होगी ना, तो इसलिए रिस्क ना लें, करियर आपका, कोई लूडो की गेम नहीं है ये। तीसरी बात, टाइम बहुत प्रीशियस है, साल खराब हो जाएगा, रिस्क ना लें। और चौथी बात, there is a reason English is there in the examination. देखो भाई, बैंक एग्जामिनेशन वालों ने english डाला है तो कुछ सोच समझ के डाला होगा। अगर english के बिना ही पेपर क्वालिफाई हो जाता तो हर दूसरा बच्चा क्वांट्स और रीजनिंग पे फोकस करके पेपर निकाल लेता। तो कुछ सोच समझ के english डाली हुई है, Mains और डिस्क्रिप्टिव आप नहीं कर सकते। बात रही कि there is no elevator to success, you have to take the stairs. Shortcut मत मारिए, अपना मेहनत कीजिए। टाइम लगता है, मैं मानता हूँ, लैंग्वेज थोड़ी सी ट्रिकी रहती है, ट्रिकी इन द सेंस कि इसका रिजल्ट आपको 2-3 महीने में नहीं दिखता, टाइम लगता है लैंग्वेज का रिजल्ट दिखने में। उसके चलते ऐसा नहीं है कि हम इंप्रूव कर ही नहीं सकते, कर सकते हैं। आप टारगेटेड चीजों को पढ़िए, जो चीजें इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, और जो इररेलेवेंट है उनको मत पढ़िए। उसके लिए आपको गाइडेंस चाहिए, जैसे कि मैंने आपको बताया, बिना गाइडेंस के एग्जामिनेशन क्वालिफाई करना मुश्किल हो जाता है। मैंने ये नहीं कहा कि गाइडेंस के बिना बच्चा कर नहीं सकता, कर सकता है, बिल्कुल कर सकता है, लेकिन थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। और आपको भी ये सारी चीजें पढ़नी है, रेलेवेंट ग्रामर पढ़नी है, vocabulary पढ़नी है, रेलेवेंट Reading पढ़नी है, इकोनॉमिक्स, फाइनेंस, है ना, एडिटोरियल आर्टिकल्स, ये चीजें पढ़नी है, नॉवेल्स या कहानियां नहीं। और प्रैक्टिस और मॉक्स तो हर टाइप के बच्चे को करनी है, जैसा कि मैंने बताया। उम्मीद करता हूँ मेरी बातें आप लोगों को समझ में आई होंगी कि क्या सिर्फ Reading से Mains हो सकता है या नहीं हो सकता। तो भाई नहीं हो सकता, चाहे वो कोई सी भी कैटेगरी का स्टूडेंट हो, भले वो वो वाला भी क्यों ना हो जिसकी English बहुत अच्छी है। उम्मीद करता हूँ आपके आपको सवाल का, आपको आपके सवाल का जवाब मिल गया होगा। अगर आपका कोई दोस्त है इन चारों में से किसी एक कैटेगरी में, तो उसके साथ शेयर करो, उसको बताओ कि देखो भाई जो हम सोचते हैं वो नहीं है, ये इल्यूजन है, मेहनत करनी पड़ती है, कोई शॉर्टकट नहीं है। बाकी अगर चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ली, गला मेरा बहुत खराब है, चैनल को सब्सक्राइब कर ली, सब्सक्राइब कर लीजिए। और English से रिलेटेड अगर कोई क्वेरीज है आपकी तो आपकी सारी सोल्व हो जाएंगी, मुझे कमेंट सेक्शन में आप लोग बता सकते हैं। बाकी मिलते हैं आपसे अगली क्लास में, तब तक के लिए फिर बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।